नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरके क्लासेस में। सत्तरवीं BPSC वर्ल्ड ज्योग्राफी हमारा टॉपिक चल रहा है, जिसमें कि आज हम लोग पढ़ने वाले हैं विश्व की नदियाँ। पूरा विस्तार से इसको पढ़ेंगे, फिगर वाइज पढ़ेंगे, समझ के पढ़ेंगे, ताकि क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए, किसी भी तरीके से आ जाए, प्रश्न ना छूटे, कोई कंफ्यूजन ना हो। कुछ लोग कहते हैं कि डायरेक्ट आप थ्योरी कोई कवर कर दिए, तो उनके लिए एक चीज़ दिखाना चाहते हैं। ये देखिए, ये फोटो भले सही नहीं आया है, लेकिन ये प्रश्न जो है ये पूछा हुआ है किसी एग्जाम में, I S pre दो हज़ार में पूछा हुआ है। तो अब हमारे सामने जो इसी तरह का क्वेश्चन Bpsc में पूछा जाएगा, तो इस चीज़ से आप इस चीज़ के लिए आप तैयार रहिए। और आप देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे, कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा देश नील नदी द्वारा अपवाहित नहीं होता। अब बहुत सारा नदी पढ़ेंगे, करीब तीस से पैंतीस नदी पढ़ेंगे, किस किस जगह से बहता है ये जाना जरूरी है, तभी इस तरह के क्वेश्चन का हम लोग जवाब दे पाएंगे कि कहाँ से वो बहता है, तो वो रटा नहीं जा सकता है। फिर देखिए यहाँ पूछा ब्लू नील नदी जो है इसका उद्गम किस झील से होता है, तो वो झील कहाँ पर है, ये भी कोई क्वेश्चन बन सकता है, तो इसलिए विस्तार से पढ़ेंगे। उम्मीद है आप कहने का समझ गए होंगे कि विस्तार से फिगर वाइज पढ़ना क्यों जरूरी है। फिर भी अगर आपको लगता है कि वर्थ नहीं है तो एक काम आप जो है आप फिर आप स्किप कर सकते हैं वीडियो को। खैर चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, पास वाले बेल आइकन को दबाएं। विस्तार से पढ़ेंगे, टाइम लेके पढ़ेंगे, दिक्कत नहीं है, लेकिन पढ़ेंगे। पहला जो नदी है ये है नील नदी। नील नदी को पढ़ने से पहले इसके फिगर को हम लोग यहाँ पर देखेंगे क्या है, आप देख लीजिए। इस फिगर में आपको पहले समझना है, फिर से एक अलग से फिगर हम लोग बनाएंगे जितना कि मोबाइल में संभव हो सकता है। तो चलिए देखते हैं। ये आपका अफ्रीका महाद्वीप है। यहाँ पर आप जो देख रहे हैं गोल जैसा, ये है आपका विक्टोरिया झील, ठीक है। इसके यहाँ से एक रेखा पार हो रही है, भूमध्य रेखा, ठीक है। ये भी सवाल कई बार पूछा गया है कि भूमध्य रेखा पर स्थित झील, तो विक्टोरिया झील। अब आपको देखिए याद कैसे रखना है। युगांडा, केन्या, ये युगांडा यहाँ पर, केन्या यहाँ पर, तंजानिया। देखिए ये वाला आपको दिख रहा है युगांडा है यहाँ पर, ये वाला नीचे वाला तंजानिया है और ये वाला केन्या है, ठीक है। युगांडा के ऊपर देखिएगा दक्षिणी सूडान और केन्या के ऊपर देखिएगा तो आप इथोपिया है। दक्षिणी सूडान के ऊपर उत्तरी सूडान या सूडान, और सूडान के ऊपर है मिस्र, ठीक है। कैसे आपको ध्यान में रखना है इसको आप समझिए कि युगांडा, केन्या, तंजानिया, यहाँ पर अपना हो गया विक्टोरिया झील। युगांडा के ऊपर दक्षिणी सूडान, उत्तरी सूडान, यहाँ पर इथोपिया और यहाँ पर मिस्र। देखिए एम मतलब मिस्र, S Sudan, Ethiopia E, K Kenya, T और यू।
मिस एक तू, ठीक है। और यहाँ सूडान के बगल में आपको ये तो याद रहेगा कि उत्तरी सूडान दक्षिणी सूडान दो देश हैं। M S E K T U, miss एक, ई के एक, टी यू से तू। वैसे ही ट्रिक को आप दिमाग से निकाल दीजिए, अगर आप इसको दो तीन बार रफ में अगर प्रैक्टिस करेंगे तो निश्चित ही आपको याद हो जाएगा। हम्म, हम लोगों ने क्या देखा कि यहाँ पर एक झील बनाया, इधर दिया युगांडा, ये आपको रफ में प्रैक्टिस करना है। नीचे दिया तंजानिया, बगल में दे दिए केन्या, केन्या के ऊपर इथोपिया, यहाँ पर युगांडा के ऊपर दक्षिणी सूडान, उत्तरी सूडान, मिस्र। ऐसे करके आपने एक मोटा मोटी फिगर बना लिया। आपको ध्यान में रखना है कि ये मिस्र है, ये सूडान है, ये दक्षिणी सूडान है, ये युगांडा है, ये आपका तंजानिया है, ये केन्या है, ये इथोपिया है। ऐसे करके आप आठ दस बार लगातार अगर कहीं रफ में फिगर बनाएंगे तो चीज़ आपको गारंटी से याद हो जाएगा। अब देखिए क्या कहता है, ये रहा विक्टोरिया झील। विक्टोरिया झील से जो नदी निकल रही है इसका नाम है श्वेत नील नदी, ठीक है। और यहाँ इथोपिया में अगर आप एक झील देखें तो इस झील का नाम है ताना झील। ताना झील, ताना झील से निकलता है नीली नील नदी, श्वेत नील नदी, नीली नील नदी। ये जो नीली नील नदी है ये सूडान में श्वेत नील से खार्तूम के पास मिल जाता है, तब जाके इसका पूरा तरह से नाम पड़ता है नील नदी। और मिस्र में ये बहने के बाद जो है भूमध्य सागर में गिर जाता है। तो हमें ध्यान में रखना है कि श्वेत नील नदी विक्टोरिया झील से निकलती है। विक्टोरिया झील जो है तीन देशों की सीमा पर है, ठीक है, युगांडा, तंजानिया और केन्या, ठीक है। युगांडा, तंजानिया और केन्या की सीमा पर है विक्टोरिया झील। यहाँ विक्टोरिया झील से जो नदी निकल रहा है उसका नाम है श्वेत नील नदी या श्वेत नदी। ये जो निकला पहले युगांडा में चलेगा, फिर दक्षिणी सूडान में जाएगा, फिर सूडान में और अंततः मिस्र में जाकर के भूमध्य सागर में गिर जाएगा श्वेत नील नदी। इसके गिरने से पहले सूडान में ही ताना झील से निकलने वाली एक नदी है जिसको कहते हैं ब्लू नील नदी, ये खार्तूम में इसके पास आकर के मिलती है। क्लियर है?
यहाँ ध्यान रखना है कि मिस्र में नील नदी पर एक बांध का निर्माण किया गया है जिसका नाम है आसवान बांध। आसवान बांध का निर्माण कहाँ किया गया है? मिस्र में नील नदी पर। बांध के निर्माण होने के कारण एक झील का भी निर्माण हुआ है जिसका नाम है नासिर झील। नासिर झील मिस्र में नील नदी पर। ठीक है, उम्मीद है आपने इस फिगर को अच्छे से समझ लिया होगा। देखिए आपको ध्यान में रखना है किस तरह से, अगर आप ध्यान में रख सकते हैं, विक्टोरिया झील बनाए, भूमध्य रेखा क्रॉस कर दिए, युगांडा, तंजानिया, केन्या, केन्या के ऊपर में इथोपिया, और ये युगांडा के ऊपर में दक्षिणी सूडान, उत्तरी सूडान, और यहाँ पर बना दिए मिस्र। ठीक है, ऊपर है भूमध्य सागर जहाँ की गिरेगा। विक्टोरिया झील से निकला श्वेत नील नदी, और ताना झील से जो कि इथोपिया में है यहाँ से निकला ब्लू नील, ये इसमें आके मिला। ठीक है, और संयुक्त धारा जो है भूमध्य सागर में गिर गई। आपको ध्यान में क्या रखना है कि मिस्र में जो है आसवान बांध है, नासिर झील है, नील नदी पर बना है। और देखिए युगांडा में भी एक बांध है श्वेत नील पर। तो चलिए इसको देखते हैं। श्वेत नील पर यहाँ अगर आप देखेंगे फिगर में तो ओवन फॉल बांध का निर्माण किया गया है। ओवन फॉल बांध, सवाल आपसे पूछ सकता है कि ओवन फॉल बांध किस देश में है, तो ध्यान रखना है युगांडा पे। जो फिगर में हम लोगों ने देखा उसी चीज़ को आइए यहाँ पर देखते हैं क्या कहता है। नील नदी दो नदियों के आपस में मिलने से निर्मित होती है, श्वेत नील नदी और नीली नील नदी। नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है, इसकी लंबाई छियासठ सौ नब्बे किलोमीटर है। फिर कहता है कि जो दो नदी से मिल मिलकर ये बना है, श्वेत नील नदी और नीली नील नदी, तो उसी में कह रहा है कि श्वेत नील नदी का उद्गम विक्टोरिया झील से होता है। विक्टोरिया झील से, यहाँ पर आप देख रहे हैं विक्टोरिया झील से यह कहाँ जा रहा है? युगांडा। युगांडा के बाद दक्षिणी सूडान, फिर जा रहा है उत्तरी सूडान, और अंत में जा रहा है मिस्र। वही कह रहा है युगांडा झील से निकलने के बाद ये, माफ़ करें, विक्टोरिया झील से निकलने के बाद ये युगांडा, दक्षिणी सूडान, उत्तरी सूडान और मिस्र में बहते हुए डेल्टा बना करके भूमध्य सागर में जा करके गिरता है। क्लियर है?
फिर कहता है कि विक्टोरिया झील तंजानिया, युगांडा एवं केन्या देश की सीमा पर स्थित है। ये आपको फिगर ऐसे बनाना है। विक्टोरिया झील यहाँ पर आपको बना लेना है युगांडा, यहाँ पर तंजानिया, यहाँ पर केन्या, ठीक है। विक्टोरिया झील भूमध्य सागर पर स्थित झील है। विक्टोरिया झील के बारे में आपको ध्यान रखना है कि इससे जो है श्वेत नील नदी निकलती है। विक्टोरिया झील तीन देशों की सीमा पर, युगांडा, फिर आपका तंजानिया और केन्या की सीमा पर स्थित है। क्लियर है। विक्टोरिया झील जो है भूमध्य सागर पर स्थित झील है। आगे देखिए क्या कहता है। कह रहा है कि नीली नील नदी का उद्गम इथोपिया देश के ताना झील से होता है। इथोपिया देश के ताना झील से नीली नील नदी का उद्गम होता है। यहाँ से यह इथोपिया व उत्तरी सूडान देश में बहते हुए, उत्तरी सूडान देश में बहते हुए यहाँ की जो राजधानी है खार्तुम में जा करके श्वेत नील नदी में मिल जाता है। अर्थात जो नीली नील नदी है जो कि इथोपिया के ताना झील से निकलती है, इसका बहाव क्षेत्र मात्र दो देशों में है। एक तो हो गया इथोपिया, एक हो गया उत्तरी सूडान, ठीक है। और खार्तुम के पास जा करके ये श्वेत नील नदी में मिल जाता है, तब इसे नील नदी के नाम से जाना जाता है। देखिए और कुछ फैक्ट है, कहता है कि नील नदी को मिस्र देश के वरदान के रूप में जाना जाता है। नील नदी पर युगांडा में ओवन फॉल बांध का निर्माण किया गया है। नील नदी पर युगांडा में ओवन फॉल बांध का निर्माण किया गया है। नील नदी पर मिस्र में आसवान बांध एवं नासिर झील का निर्माण किया गया है। ध्यान रखना है, आसवान बांध कहाँ पर है? मिस्र में नील नदी पर, और नासिर झील का निर्माण हो गया है आसवान बांध करने के कारण, नासिर झील मिस्र। अब कहता है देखिए नील नदी के किनारे स्थित राजधानियां की अगर हम लोग बात करेंगे तो दक्षिणी सूडान की राजधानी जूबा ये स्थित है। उत्तरी सूडान की राजधानी खार्तुम ये भी स्थित है। खार्तुम में ही जो है नीली नील नदी श्वेत नील नदी से मिल रही थी। मिस्र की राजधानी काहिरा भी स्थित है। तो ये था ओवरऑल नील नदी के बारे में। अब इसका देखिए आपको प्रैक्टिस किस तरह से करना है, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं। आपको ध्यान में क्या रखना है, सबसे पहले आपको एक झील बनाना है अपने मन से। ये रफ प्रैक्टिस बता रहे हैं ताकि आपको कौन सा कंट्री कहाँ पर है, कौन सा झील कहाँ पर है, ये दिमाग में बैठ जाए।
आपने विक्टोरिया झील बना लिया और भूमध्य रेखा क्रॉस कर दिया, ठीक है। फिर आपको ध्यान में रखना है, ये बार बार आप प्रैक्टिस करिएगा तो ही आपको याद होगा। ये देखिए, ये बनाया युगांडा, नीचे कर दिए तंजानिया और इधर कर दिए केन्या। क्लियर है। युगांडा के ऊपर में बना दिए दक्षिणी सूडान, फिर बना दिए उत्तरी सूडान और यहाँ बना दिए मिस्र। और ध्यान रखना है युगांडा, तंजानिया, केन्या और यहाँ पर बना दिए इथोपिया, ठीक है। अब देखिए विक्टोरिया झील से निकला जो है श्वेत नील नदी। श्वेत नील नदी क्या कहाँ कहाँ पहले चलेगा? युगांडा में बहा, दक्षिण सूडान में, उत्तरी सूडान में, मिस्र में और गिर गया भूमध्य सागर में। एक और झील है ताना झील जो कि इथोपिया में है। यहाँ से चला ये नीली नील नदी इसको बोलते हैं, ये इथोपिया में चला और सूडान में जाके खार्तूम के पास मिल गया, ठीक है। युगांडा में आपको ध्यान रखना है एक बांध है जिसका नाम है ओवन फॉल बांध नील नदी पर, और मिस्र में एक बांध है आसवान बांध, और इस बांध के बगल में यहाँ पर जो है एक झील बन गया जिसका नाम है नासिर झील। ऐसे अगर आप चार पांच बार फिगर बना लेते हैं तो जो थ्योरी वाला सेक्शन है वही चीज़ें वहाँ पर लिखी गई है, आपको रिवाइज़ करने में दो से तीन मिनट लगेगा। उम्मीद है आप चीज़ को समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। अगला जो नदी है ये है कांगो या जायरे नदी, ठीक है। इसके भी पहले फिगर को समझेंगे। यहाँ जो आप फिगर देख रहे हैं ये है कांगो देश का फोटो, मोटा मोटी फोटो है, ऐसे आप समझिए, ठीक है। आइए देखते हैं, ये भूमध्य रेखा क्रॉस कर रही है जीरो। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको इस तरह से एकदम फिगर बनाना है, आपको ध्यान में रखना है। हमें वहाँ जो है कांगो देश का मैप बनाने के लिए नहीं कहा जाएगा, तो हमें मोटा मोटी इस तरह का एक मैप बना लेना है कि ये हो गया मेरा कांगो, इधर से जीरो डिग्री निकाल दिए। सिर्फ हमें चीज़ ध्यान में रखना है। तो इधर अर्थात दक्षिण पूर्व में एक पठार बना देंगे जिसका नाम है कटंगा का पठार, ठीक है। अब देखिए यहाँ से ध्यान में रखना है, कटंगा के पठार से एक नदी निकालेंगे, भूमध्य रेखा को क्रॉस करके उसको जो है दक्षिण पश्चिम में गिरा देंगे। दक्षिण पूर्व से नदी स्टार्ट करेंगे, दक्षिण पूर्व में लाके गिरा देंगे। भूमध्य रेखा को दो बार क्रॉस करवा दिए। कटंगा के पठार से जो नदी निकल रहा है इसका नाम है लुआलाबा नदी, लुआलाबा नदी, ठीक है। लुआबा लुआलाबा नदी नदी में एक नदी आके मिल रहा है जिसका नाम है लोमामी नदी, लोमामी नदी। आप याद रख सकते हैं, लोलाबा लुआलाबा नदी कटंगा के पठार से निकलता है और इसमें एक नदी आकर के मिलती है लोमामी।
लो मामी लाबा, तो ऐसे आप क्या कहते हैं लाबा, धान लाबा, तो ऐसे आप थोड़ा सा रिलेट कर सकते हैं। तो लुआलाबा नदी कटंगा के पठार से निकलती है, भूमध्य रेखा को दो बार काटती है और इधर आकर के दक्षिणी अटलांटिक महासागर में आकर के गिर जाती है। ठीक है, ध्यान रखिएगा कि ये जो नदी है इसका मुख्य जो आप कह सकते हैं लुआलाबा नदी जो है ये कांगो जायरे नदी का मुख्य स्रोत है। ठीक है, इस पर एक जलप्रपात है स्टेनले जलप्रपात, और एक और जो है जलप्रपात जिसका नाम है लिविंग स्टोन जलप्रपात। स्टेनले जलप्रपात कांगो जायरे नदी पर, लिविंग स्टोन जलप्रपात कांगो जायरे नदी पर। इसमें देखिए एक और नदी आके मिल रहा है कसाई नदी, कसाई। इससे पहले उत्तर की ओर एक नदी और मिल रहा है जिसका नाम है उबांगी नदी, उबांगी नदी। ध्यान से देखिए, कटंगा के पठार से लुआलाबा नदी निकली, उसमें लोमामी नदी आके मिल गई। ठीक है, जब ये नदी ऊपर की ओर बढ़ती है और भूमध्य से सागर भूमध्य रेखा को काटती है तो एक नदी और जिसका नाम है उबांगी, ये आके इसमें मिल गई। फिर ये अपना नीचे आके इधर दक्षिण पश्चिम की ओर गिरती है। क्लियर है। और इसमें एक नदी कसाई नदी ये भी आकर के मिलती है। कसाई, उबांगी, लोमामी, ये सब इसकी सहायक नदियां हैं। सवाल आपसे पूछ सकता है कि उबांगी किसकी सहायक नदी है या लोमामी किसकी सहायक नदी है, कुछ भी पूछ सकता है अब। ठीक है, और हमें ये भी ध्यान रखना है कि दो जलप्रपात कौन सा, स्टैनले जलप्रपात और लिविंग स्टोन जलप्रपात इसमें है। जलप्रपात के साथ एक बांध भी याद रखिए आप कि इंगा बांध, इंगा बांध जो है कांगो जायरे नदी पर कांगो में है। क्लियर है, वही बात यहाँ पे लिखा गया। देखिए क्या कहता है, कांगो या जायरे नदी अफ्रीका महाद्वीप के कांगो या जायरे देश में बहती है। ये यहाँ से बहते हुए भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि कौन सी नदी जो है मकर रेखा को दो बार काटती है, भूमध्य रेखा को दो बार काटती है, तो ध्यान रखिएगा। आगे क्या कहता है, कांगो या जायरे नदी विश्व की दूसरी सर्वाधिक जल बहाव वाली नदी है। कथन कारण में पूछ सकता है, तो ध्यान रखिएगा, हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है। कांगो या जायरे नदी विश्व की दूसरी सर्वाधिक जल बहाव वाली नदी है। कहता है यह विषुवतीय वर्षा वन क्षेत्र से होकर के प्रभावित हो प्रवाहित होता है। विषुवतीय वर्षा वन क्षेत्र से यह नदी जो है ये प्रवाहित होता है। यहीं इस वन क्षेत्र में विश्व प्रसिद्ध पिग्मी जनजाति निवास करती है। तो आपको दो तीन चीज़ याद में रखना है। क्या याद में रखना है कि कांगो या जायरे नदी विश्व का दूसरा सर्वाधिक जल बहाव वाला नदी है और ये जो नदी है विषुवतीय वर्षावन क्षेत्र से जो करके जो प्रभावित होती है और यहाँ पर एक विशेष जनजाति पाई जाती है पिग्मी। तो ये भी सवाल बन सकता है कि पिग्मी जनजाति जो है किस देश में निवास करती है, तो कांगो में। क्लियर है। इसके अलावा आपको यह भी ध्यान रखना है कि कांगो को वनों का देश उपनाम से भी जाना जाता है। कांगो को वनों का देश के उपनाम से भी जाना जाता है। आगे देखिए क्या कहता है, कांगो या जायरे नदी की मुख्य शाखा लुआलाबा नदी है जिसका उद्गम कठंग कटंगा पठार से होता है। लुआलाबा नदी का उद्गम कहाँ से हो रहा है? कटंगा पठार से। फिर देखिए क्या कहता है कि कांगो या जायरे नदी पर कांगो देश में स्टेनले जलप्रपात व लिविंग स्टोन जलप्रपात निर्मित है। कौन सा दो जलप्रपात है? स्टेनले जलप्रपात, लिविंग स्टोन जलप्रपात। क्लियर है। आगे कहता है इंगा बांध कांगो में जायरे नदी पर बनाया गया है, इंगा बांध। फिर देखिए क्या कहता है कि कांगो नदी के किनारे कांगो देश का किशनगनी नगर, किशनशाह नगर व मटाडी बंदरगाह है। मटाडी बंदरगाह कहाँ पर है? सवाल बन सकता है कांगो में। और ये जो कांगो जायरे नदी है इसी किनारे मटाडी बंदरगाह भी स्थित है, किशनगनी नगर भी स्थित है, किशन साशा नगर भी स्थित है। आगे देखिए क्या कहता है, उबांगी नदी, कसाई नदी और लोमामी नदी, ये तीनों इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। क्लियर है। अब आपको ध्यान में देखिए कैसे रखना है, थोड़ा सा जगह बना लेते हैं। आपने सबसे पहले इस तरह से जो है एक फ़ोटो बना लेना है। ये भूमध्य रेखा निकाल दी हम लोग, जीरो डिग्री को निकाल दिए। दक्षिण जो है पूर्व में कटंगा का पठार बना दिए। यहाँ से एक नदी निकाले, लुआलाबा नदी, लुआलाबा नदी निकाले, उत्तर में ले गए और इधर निकाल दिए। क्लियर है। फिर देखिए यहाँ पर एक नदी आके मिल रहा है जिसका नाम हम लोगों ने बोला था लोमामी लाबा, तो लोमामी नदी। यहाँ पर एक नदी आके मिल रहा है जिसका नाम है कसाई, और यहाँ एक नदी जिसका नाम है उबांगी नदी। ये इसका सहायक नदी का प्रैक्टिस हो गया। फिर याद रखना है जलप्रपात भी है क्या, तो बिल्कुल है। यहाँ पर एक जलप्रपात है, एक यहाँ पर जलप्रपात है। स्टेनले जलप्रपात, लिविंग स्टोन जलप्रपात। स्टेनले ये हो गया, लिविंग स्टोन ये हो गया।
ठीक है, फिर जलप्रपात हो गया, सहायक नदी हो गया। अब याद रखना है बांध भी है, तो बिल्कुल हाँ एक बांध भी है, इंगा बांध, इंगा, इंगा बांध भी है। ठीक है, चलिए उम्मीद है आप इसको समझ गए होंगे। अब जो है अगला नदी आ रहा है, ये है नाइजर नदी। नाइजर फिगर आप यहाँ पर देख रहे होंगे नाइजर नदी का। आइए देखते हैं क्या कहता है ये फिगर। देखिए यहाँ पर है गिनी, उसके बाद माली। आपको ये ज़रूर याद रखना है कि किस देश के बगल में कौन सा देश है, उसकी आकृति यहाँ कैसे बनी है ये मायने नहीं रखती है, ध्यान रखना है। गिनी, माली, नाइजर, नाइजीरिया, इधर बगल में बेनिन और नीचे में गिनी की खाड़ी। ये है अपना जो कह सकते हैं मैप नाइजर नदी का। क्या है? गिनी, माली, नाइजर, नाइजीरिया, उसके बगल में बेनिन और नीचे गिनी की खाड़ी। क्लियर है? तो जब भी आप फोटो बनाएंगे ऐसे बना सकते हैं, गिनी, माली, बगल में नाइजर, उसके नीचे नाइजीरिया, यहाँ पर बेनिन, इधर हो गया बेनिन की खाड़ी। क्लियर है? आइए देखिए क्या कहता है। गिनी का जो पठार कह सकते हैं, गिनी उच्च भूमि से एक नदी यहाँ पर आप देख रहे हैं निकल रही है, जिसका नाम नाइजर नदी है। ये सबसे पहले गया माली में, वहाँ से माली के बाद नाइजर में, नाइजर के बाद ये बेनिन में गया और वहाँ से सीमा बनाते हुए नाइजीरिया में इंटर करते हुए गिनी की खाड़ी में गिर रहा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं। ठीक है, रोड मैप आपको ध्यान में रखना है, Guinea, Mali, Niger, Nigeria, Benin, Guinea की खाड़ी। ठीक है, ध्यान रखिएगा। माली में, माली का एक नगर है टिम्बकटू नगर, टिम्बकटू नगर, ये नाइजर नदी के किनारे स्थित है। नाइजर जो देश है उसका कैपिटल है नयामी, ये नाइजर नदी के किनारे स्थित है। और नाइजीरिया देश में नाइजर नदी पर कैंजी बांध का निर्माण किया गया है, कैंजी बांध का नाम निर्माण किया गया है नाइजर नदी पर नाइजीरिया में। कैंजी, कैंजी कैची नाई, ऐसे याद रखिए, कैंजी कैची नाई, नाइजीरिया। और नाइजीरिया में एक पोर्ट है, पोर्ट हार्टकोर्ट, हार्ट कोट या हार्ड कोट। चलिए देखते हैं क्या कहता है। नाइजर नदी का उद्गम गिनी देश के गिनी उच्च भूमि से होता है। यहाँ से माली, नाइजर, बेनिन देश से सीमा बनाते हुए नाइजीरिया देश में बहते हुए डेल्टा बना करके गिनी की खाड़ी में जा करके गिर जाती है। आगे देखिए क्या कहता है कि नाइजर नदी के किनारे माली देश का टिम्बकटू नगर, टिम्बकटू नगर, माली देश की राजधानी बेमेको, ध्यान रखना है बेमेको कहाँ की राजधानी है, माली की। तो आपको ध्यान रखना है कि नाइजर नदी के किनारे माली देश का एक नगर है टिम्बकटू और माली की राजधानी बेमेको तथा नाइजर देश की राजधानी नयामी व नाइजीरिया का एक पोर्ट हार्टकोर्ट बंदरगाह स्थित है। अर्थात नाइजीरिया या नाइजर नदी जो हम लोग पढ़ रहे हैं, यहाँ इसके बगल में क्या क्या स्थित है वो हमको ध्यान में रखना है। पहला है माली का टिम्बकटू नगर और माली की राजधानी बेमेको। नाइजर देश की जो कैपिटल है नयामी वो स्थित है और नाइजीरिया देश में पोर्ट हार्टकोर्ट भी स्थित है। आगे देखिए क्या कहता है कि नाइजर नदी को तेल ढोने वाली नदी के उपनाम से जाना जाता है। बहुत बार ये सवाल पूछा गया है कि तेल ढोने वाली नदी के उपनाम से किस नदी को जाना जाता है? नाइजर नदी को। नाइजर नदी पर नाइजीरिया देश में कैंजी बांध का निर्माण किया गया है। ध्यान रखना है कि कैंजी बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? नाइजर नदी पर। कैंजी बांध किस देश में है? नाइजीरिया में है। नाइजीरिया देश को तेल व ताड़ का देश के उपनाम से जाना जाता है। ध्यान रखना है तेल व ताड़ का देश किस देश को कहते हैं? नाइजीरिया को। वनों का देश कांगो को कहते हैं। क्लियर है? इसको अगर आप समझ चुके होंगे तो इसका भी एक बार रिवीजन हम लोग मार लेते हैं। हम लोगों ने बनाया था ये गिनी, इसके बगल में ये माली, नाइजर, नाइजीरिया, यहाँ पर बनाया था बेनिन और इधर बनाया था गिनी की खाड़ी। क्लियर है? यहाँ से नदी निकली, माली में गई, माली के बाद नाइजर में गई, फिर यहाँ सीमा बनाते हुए बेनिन और नाइजीरिया होते हुए यहाँ पर आकर के गिनी की खाड़ी में गिर गई। माली देश में याद रखना टिम्बकटू नगर और इसका जो कैपिटल है बेमेको वो स्थित है। नाइजर का कैपिटल नयामी वो यहाँ पर स्थित है इस नदी के किनारे। और नाइजीरिया में यहाँ पर है कैंजी बांध।
और इस जगह पर जहाँ पर नदी मुहाने के पास पोर्ट हार्टकोर्ट ये स्थित है। क्लियर है? तो आपको ध्यान में रखना है नाइजर नदी का। इससे पहले अगर आप जाएंगे तो आपको कुछ नहीं करना है, ऐसे करके एक फिगर बना लेना है, भूमध्य रेखा जीरो क्रॉस करवा देना है। कांगो या जायरे की बात हो रही है। कटंगा का पठार बना लिए, नदी निकाले, इधर ले आए। क्लियर है? नदी का नाम था लुआलाबा नदी। लाबा आप दे रहे हैं लोमामी को, लोमामी नदी, कसाई नदी, उबांगी नदी। ठीक है, सहायक नदी हो गया। अब बात करेंगे किसका, जलप्रपात का। यहाँ पर बिल्कुल है स्टेनले जलप्रपात है, यहाँ पर लिविंग स्टोन जलप्रपात है, जलप्रपात हो गया। बांध भी है क्या, तो बिल्कुल इंगा बांध यहाँ पर है और ये दो बार भूमध्य रेखा को क्रॉस कर रहा है। इसी तरह से हमें लगातार नंबर ऑफ जो है टाइम्स फिगर का प्रैक्टिस करना है ताकि आपका एक भी चीज़ मिस नहीं हो। ठीक है, अब यहाँ देखिए विक्टोरिया झील बनाए, बीच से एक रेखा निकाल दिए, यहाँ पर डाल दिए हम युगांडा, ठीक है, नीचे तंजानिया, बगल में केन्या। युगांडा के ऊपर दक्षिणी सूडान, उसके ऊपर उत्तरी सूडान, यहाँ पर बना दिए मिस्र, और युगांडा, तंजानिया, केन्या, केन्या के ऊपर बना दिए इथोपिया। ठीक है, विक्टोरिया झील से निकाले श्वेत नील नदी, ठीक है, भूमध्य सागर मिल गया। इथोपिया का एक झील है ताना झील, यहाँ से निकाले ब्लू नाइल, जो कि सूडान में खार्तूम के पास श्वेत नील नदी से मिल जाती है। ठीक है, श्वेत नील नदी युगांडा में पहले बहा, फिर दक्षिणी सूडान में, फिर उत्तरी सूडान में, फिर मिस्र में और फिर भूमध्य सागर में जाकर के गिर गया। क्लियर है? युगांडा में ही एक बांध है जिसका नाम है ओवन फॉल बांध। बांध से याद आया कि मिस्र में भी एक बांध है, आसवान बांध। बांध के बगल में एक झील बन गया है, नासिर झील। ताना झील की बात करें तो नीली नील नदी यहाँ से निकलती है और इथोपिया और दक्षिण सूडान में खार्तूम के पास जाकर के मिल जाती है। क्लियर है? निकट स्थित राजधानी भी याद रखना है तो मिस्र का काहिरा स्थित है, दक्षिणी सूडान का जुबा स्थित है, है ना, और उत्तरी सूडान का खार्तूम स्थित है। हो गया नील नदी। क्या समय लगा इसको रिवीजन करने में, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि रफ कॉपी में इस तरह का आप चार पांच बार बना लें। चलिए आगे देखते हैं। अब जो नदी आ रही है इसका नाम है लिम्पोपो नदी। लिम्पोपो, इसको याद कैसे करेंगे तो पहले हम लोग सबसे पहले फिगर को देखते आ रहे हैं तो फिगर को ही देखेंगे। क्या है फिगर? साउथ अफ्रीका, बगल में बोत्सवाना, उसके ऊपर जिम्बाब्वे, इधर मोजाम्बिक। ऐसे आपको याद कर लेना है।
लिम्पोपो जैसे ही आए तो आपको क्या याद रखना है कि South Africa, Botswana, Zimbabwe, Mozambique. ठीक है, South Africa, Botswana, Zimbabwe, Mozambique, ऐसे चार यू बना देंगे, एक यू, दो यू, तीन यू, चार यू, ऐसे चार बना दिया। South Africa, Botswana, Zimbabwe, Mozambique, ऐसे। अब देखिए क्या कहता है, मरेको नदी और एक क्रोकोडाइल नदी, मरेको नदी, क्रोकोडाइल नदी, ये नदी जो है आपस में मिला। ठीक है, ये इसके मिलने से, किसके मिलने से, मरेको और क्रोकोडाइल नदी के मिलने से जो नदी बनती है उसका नाम है लिम्पोपो नदी, लिम्पोपो। ये देखिए, ये दक्षिण अफ्रीका, बोत्सवाना, जिम्बाब्वे, फिर जाता है मोजाम्बिक, मोजाम्बिक में बहने के बाद हिंद महासागर में जाकर के गिर जाता है। तो इसका बाउंड्री आपको याद रखना है, दक्षिण अफ्रीका, बोत्सवाना, जिम्बाब्वे, मोजाम्बिक, फिर चला गया हिंद महासागर में गिर गया। ठीक है, यहाँ से एक रेखा क्रॉस कर रही है साढ़े तेईस मकर रेखा। क्या कहता है देखिए, लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है, बिल्कुल काट रही है। लिम्पोपो नदी मरेको एवं क्रोकोडाइल नदियों के आपस में मिलने से बनती है। मरेको और क्रोकोडाइल नदी मिलकर के लिम्पोपो नदी बन रहा है। फिर क्या कहता है कि लिम्पोपो नदी दक्षिण अफ्रीका, बोत्सवाना, जिम्बाब्वे व मोजाम्बिक देशों में बहने के बाद हिंद महासागर में जाकर के गिर जाती है, बिल्कुल गिर जाती है। फोटो आपको कैसे याद रखना है, फोटो इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले चार यू बनाएंगे ऐसे करके, ये हो गया South Africa, Botswana, Zimbabwe, Mozambique. ठीक है, एक नदी है मेरेको, एक है क्रोकोडाइल, दोनों मिला, इसका बाउंड्री पर बहते हुए मोजाम्बिक में आया, फिर हिंद महासागर में जाकर के गिर गया। क्लियर है। और ये ट्वेंटी थ्री एंड हाफ को दो बार क्रॉस कर रहा है। क्लियर है, ना कोई जलप्रपात ना कोई बांध। आगे देखेंगे, जैम्बेजी नदी। जैम्बेजी नदी के बारे में फिगर देखते हैं क्या है, कुछ नहीं है फिगर।
देखिए फिगर में कंट्री आपको याद रखना है। अंगोला है, नामीबिया है, जाम्बिया है, उसके नीचे जिम्बाब्वे है, बगल में बोत्सवाना है, इधर मोजाम्बिक है। तो अभी अगर आप ध्यान से देखिएगा, ये बोत्सवाना, जिम्बाब्वे, मोजाम्बिक और अफ्रीका, मतलब दक्षिण अफ्रीका, ये चार कंट्री तो हम लोगों ने पढ़ा ही है, ठीक है। तो देखिए फिगर अगर आप समझते हैं तो आपको मालूम चल जाएगा कि कौन सा कंट्री किस जगह पर है, उसके अगल बगल में कौन सा है या कौन सा रेखा किधर से क्रॉस कर रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान रखिए, अंगोला, नामीबिया, जाम्बिया, जाम्बिया के नीचे जिम्बाब्वे, जिम्बाब्वे के बगल में बोत्सवाना, मोजाम्बिक, इधर है अफ्रीका। जो नदी है ये है ज़ेम्बेजी नदी। इसके बारे में विस्तार से अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, क्योंकि ज़्यादा वीडियो लंबा होने के बाद आप लोग वैसे भी मुश्किल से कोई इसको अच्छे से देखता नहीं है। खैर कोई बात नहीं, अगर दो चार लोग ही देखते हैं तो उनके लिए ही सही। अगले लेक्चर में बात करेंगे, तब तक के लिए थैंक यू।